जय माता दी। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना YouTube channel पर। आज मैं आपको नवरात्रि की कथा सुना रहा हूँ। इस नवरात्रि की कथा को प्रतिदिन सुने। नवरात्रि की कथा को सुनने से संतान और धन की प्राप्ति होती है, हर मनोकामना पूरी हो जाती है। ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडा विच्चे इस मंत्र का जाप करते हुए कथा का श्रवण करें। बृहस्पति जी बोले कि हे ब्रह्मा जी, आप अत्यंत बुद्धिमान, सर्वशास्त्र और वेदों के ज्ञानने वाले हैं। कृपा करके मुझे बताइए कि नवरात्रि का पर्व क्यों मनाया जाता है। हे भगवान, इसका क्या फल है और इसकी विधि क्या है, इसकी कथा क्या है। बृहस्पति जी का ऐसा प्रश्न सुनकर ब्रह्मा जी कहने लगे कि हे बृहस्पति, प्राणियों का हित करने की इच्छा से तुमने बहुत अच्छा प्रश्न किया है। जो मनुष्य मनोरथ पूर्ण करने वाली दुर्गा, महादेवी, सूर्य और नारायण का ध्यान करते हैं, वे मनुष्य धन्य हैं। यह नवरात्रा व्रत संपूर्ण कामनाओं को देने वाला है। इसके करने से पुत्र चाहने वालों को पुत्र की प्राप्ति होती है, धन चाहने वालों को धन मिलता है, विद्या चाहने वालों को विद्या और सुख चाहने वालों को सुख मिलता है। इस व्रत को करने से रोगी मनुष्य का रोग दूर हो जाता है और कारागार में गया हुआ व्यक्ति बंधन से छूट जाता है। मनुष्य की तमाम विपत्तियां दूर हो जाती हैं। उसके घर में संपूर्ण रिद्धि सिद्धि सहित माता लक्ष्मी का वास होता है। बंध्या और काक बंध्या को भी इस व्रत के करने से पुत्र की प्राप्ति हो जाती है। समस्त पापों को दूर करने वाले इस व्रत के करने से ऐसा कौन सा मनोबल है जो सिद्ध ना हो सकता है। जो मनुष्य इस अलभ्य मनुष्य देह को पाकर भी नवरात्रि का व्रत नहीं करता, वह माता पिता से हीन हो जाता है, अर्थात उसके माता पिता मर जाते हैं और अनेक दुखों को भोगते हैं। उसके शरीर में विभिन्न प्रकार के रोग हो जाते हैं, संतान प्राप्ति नहीं हो पाती। इस प्रकार वह मूर्ख अनेक दुख भोगता है। इस व्रत को न करने वाला निर्दयी मनुष्य धन और धान्य से रहित हो भूख और प्यास के मारे पृथ्वी पर घूमता है और गूंगा हो जाता है। जो सधवा स्त्री भूल से इस व्रत को नहीं करती, वह पतिहीन होकर के नाना प्रकार के दुख भोगती है। यदि व्रत करने वाले मनुष्य सारे दिन का उपवास ना कर सके तो एक समय भोजन और दिन में बांधव सहित नवरात्रि की कथा जरूर सुने। हे बृहस्पति, जिसने पहले इस व्रत को किया है उसका पवित्र इतिहास मैं तुमसे कहता हूँ, सावधान होकर के सुनो। इस प्रकार ब्रह्मा जी का वचन सुनकर बृहस्पति जी बोले कि हे ब्रह्मा जी, मनुष्यों का कल्याण करने वाले इस इतिहास को जरूर सुनाइए। आपकी शरण आए हुए मुझ पर कृपा करें। ब्रह्मा जी बोले, पीठक नाम के मनोहर नगर में एक अनाथ नाम का ब्राह्मण रहता था। वह भगवती दुर्गा का भक्त था। उसके संपूर्ण सद्गुणों से युक्त मनोहर ब्रह्म की सबसे पहली रचना हो ऐसी यथार्थ नाम वाली सुमति नाम की एक अत्यंत सुंदर पुत्री हुई। वह कन्या सुमति अपने घर के बालपन में अपनी सहेलियों के साथ क्रीड़ा करती इस प्रकार बढ़ने लगी जय कि शुक्र का चनमा बढ़ता है ना। उसका पिता प्रतिदिन दुर्गा की पूजा और व्रत किया करता था। उस समय वह भी नियम से वहां उपस्थित होती। एक दिन वह सुमति अपनी सखियों के साथ खेलने लग गई और भगवती के पूजन में उपस्थित नहीं हुई। उसके पिता को पुत्री के ऐसे असावधानी देखकर क्रोध आया और पुत्री से कहने लगी कि हे पुत्री, आज प्रवास से तुमने भगवती का पूजन नहीं किया, इस कारण मैं किसी कुष्ठी और दरिद्री मनुष्य के साथ तेरा विवाह विवाह कर दूंगा। इस प्रकार कुपित पिता के वचन सुनकर सुमति को बड़ा दुख हुआ और वह पिता से कहने लगी कि हे पिताजी, मैं आपके सब तरह से अधीन हूँ, जैसे आपकी इच्छा हो वैसा करें। मनुष्य जाने कितने मनोरथों का चिंतन करता है, पर होता वही है जो भाग्य में लिखा होता है। उसको फल की उस कर्म के अनुसार ही मिलता है, क्योंकि कर्म करना मनुष्य के अधीन है, लेकिन फल देना तो विधाता के अधीन है। जैसे अग्नि में पड़े तृण आदि अग्नि को अधिक प्रदीप कर देती है, उसी तरह से अपनी कन्या के ऐसे निर्भीकता से कहे हुए वचन सुनकर उस ब्राह्मण को अधिक क्रोध आ गया। इस प्रकार से कहे हुए पिता के कटु वचनों को सुनकर के सुमति मन में विचार करने लगी कि मेरा बड़ा दुर्भाग्य है जिससे मुझे ऐसा पति मिला। इस तरह अपने दुख का विचार करते हुए सुमति अपने पति के साथ वन में चली गई और भयावह कुश युक्त उस स्थान पर वह रात बड़े कष्ट से व्यतीत की। उस गरीब बालिका की ऐसी दशा देखकर भगवती पूर्ण प्रभाव से प्रकट होकर के सुमति से कहने लगी कि हे दीन ब्राह्मणी, मैं तुमसे प्रसन्न हूँ, तुम जो वरदान मांगना चाहो मांग सकती हो, मैं प्रसन्न होने पर मनवांछित फल देती हूँ। इस प्रकार भगवती दुर्गा का वचन सुन करके ब्राह्मणी कहने लगी कि आप कौन हैं जो मुझ पर प्रसन्न हैं, वह सब मेरे लिए कहो और अपनी कृपा दृष्टि से मुझ दीन दासी को कृतज्ञ करो। ब्राह्मणी का वचन सुनकर देवी कहने लगी कि मैं आदि शक्ति हूँ और मैं ही ब्रह्म विद्या और सरस्वती, मैं प्रसन्न होने पर प्राणियों का दुख दूर करती हूँ। हे ब्राह्मणी, मैं तुझ पर तेरे पूर्व जन्म के पुण्य के प्रभाव से प्रसन्न हूँ। तुम्हारे पूर्व जन्म का वृत्तांत सुनाती हूँ। पूर्व जन्म में निषाद भील की स्त्री थी और पतिव्रता स्त्री थी तुम। एक दिन तेरे पति निषाद ने चोरी की चोरी करने के कारण तुम दोनों को सिपाहियों ने पकड़ लिया और ले जाकर जेल खाने में कैद कर दिया। उन लोगों ने तेरे को और तेरे पति को भोजन नहीं दिया। इस कारण नवरात्रों के दिनों में तुमने ना तो कुछ खाया और ना ही जल पिया, इसलिए तुम्हारा नौ दिन का व्रत हो गया। उन दिनों में जो व्रत तो उस तुमने किया था उसके प्रभाव से मैं प्रसन्न हूँ। तुम्हारी इच्छा हो वह मांग लो। इस प्रकार दुर्गा के कहे हुए वचन सुनकर ब्राह्मणी बोली, अगर आप मुझ पर प्रसन्न हैं तो हे दुर्गे, आपको प्रणाम है, कृपा कर मेरे पति के कोढ़ को ठीक करो। देवी कहने लगी, उन दिनों में जो तुमने व्रत किया था उस व्रत के एक दिन का पुण्य अपने पति को कोढ़ रूप में देने के लिए अर्पण करो। मेरे प्रभाव से तेरा पति कोढ़ से रहित हो जाएगा। ब्रह्मा जी बोले कि इस प्रकार देवी का वचन सुनकर ब्राह्मणी बहुत प्रसन्न हुई और पति को निरोग करने की इच्छा से ऐसे बोली। तब उसके पति का शरीर भगवती दुर्गा की कृपा से कुष्ठहीन हो गया, यानी ठीक हो गया। वह ब्राह्मणी पति की मनोहर देह को देखकर देवी को अति पराक्रमी वाली समझकर स्तुति करने लगी कि हे दुर्गे, आप दुर्गति को दूर करने वाली हैं, तीनों जगत का संताप हरने वाली हैं, समस्त दुखों को दूर करने वाली हैं। आपको मेरा नमस्कार है। तुम ही सारे जगत की माता पिता हुए अम्बे, आपने मुझ पर कृपा की। ब्रह्मा जी बोले, बृहस्पति, इसी प्रकार सुमति ने मन से देवी की बहुत स्तुति की। उससे से की हुई स्तुति सुनकर देवी को बड़ा संतोष हुआ और ब्राह्मणी से कहने लगी, हे ब्राह्मणी, उदालय नाम का अति बुद्धिमान, धनवान, कीर्तिवान और जितेंद्रिय पुत्र शीघ्र ही तुम्हें प्राप्त होगा। ऐसे कहकर वह देवी उस ब्राह्मणी से फिर कहने लगी कि हे ब्राह्मणी, जो तेरी इच्छा हो वही मनवांछित वस्तु मुझसे मांग ले। ऐसा भगवती दुर्गा का वचन सुनकर सुमति बोली कि हे भगवती दुर्गे, अगर आप मेरे ऊपर प्रसन्न हैं तो कृपा कर मुझे नवरात्रि व्रत की विधि बताइए। इस प्रकार ब्राह्मणी के वचन सुनकर दुर्गा कहने लगी कि हे ब्राह्मणी, मैं तुम्हारे लिए संपूर्ण पापों को दूर करने वाली नवरात्रि व्रत की विधि बताता हूँ, जिसको सुनने से तमाम पापों से मुक्ति मिल जाती है। अश्वनी मास के शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा से लेकर नौ दिन तक विधि पूर्वक व्रत करें। यदि दिन भर का व्रत ना कर सके तो एक समय भोजन करें। पढ़े लिखे ब्राह्मण से पूछकर कलश स्थापना करें। वाटिका बनाकर उसको प्रतिदिन जल से सींचे। माँ काली, माँ लक्ष्मी, माँ सरस्वती तीन मूर्तियां बना करके उनकी पूजा करें। बिजोरा के फूल से अर्घ देने के रूप में अर्घ दे। जायफल से कीर्ति, दाख से कार्य की सिद्धि, यानी जो जो चीजें माता को अर्पण की जाती है उनसे क्या क्या प्राप्ति होती है। बिजोरा के फूल से रूप की प्राप्ति, जायफल से कीर्ति, दाख से कार्य की सिद्धि, आंवले से सुख और केले से भूषण की प्राप्ति होती है। इस प्रकार फलों से अर्घ देकर विधि विधान से हवन करें। खांड, घी, गेहूं, शहद, जौ, तिल, बिल्व, नारियल, दाख और कदम इनसे हवन करें। गेहूं होम से लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं। खीर व चंपा के पुष्पों से धन और पत्तों से तेज सुख की प्राप्ति होती है। आंवले से कीर्ति और केले से पुत्र प्राप्ति होती है। कमल से राज सम्मान और तिल इनसे फलों से होम करने से मनवांछित वस्तु की प्राप्ति होती है। व्रत करने वाला मनुष्य इस दिन विधि विधान से हवन करे। हवन करने से सभी मनोकामनाएं पूरी हो जाती हैं।
इस महाव्रत को पहले बताई विधि के अनुसार जो कोई करता है उसके सब मनोरथ सिद्ध हो जाते हैं। इनमें इसमें तनिक भी संशय नहीं है। इन नौ दिनों में जो कुछ दान आदि किया जाता है उसका करोड़ों गुना फल मिलता है। इस नवरात्र के व्रत से ही अश्वमेध यज्ञ का फल मिलता है। हे ब्राह्मणी, इस संपूर्ण कामनाओं को पूर्ण करने वाले उत्तम व्रत को जरूर करना चाहिए। ब्रह्मा जी बोले, हे बृहस्पति, इस प्रकार ब्राह्मणी को व्रत की विधि और फल बताकर देवी अंतर्ध्यान हो गई। जो मनुष्य या स्त्री इस व्रत को करते हैं माता उनकी सभी मनोकामनाएं पूरी करती हैं। बृहस्पति जी कहने लगे, आपने मुझ पर अति कृपा की जो आपने नवरात्रि का महत्व बताया। हे प्रभु, आपके बिना कौन इसको सुना सकता है। ऐसे बृहस्पति जी के वचन सुनकर ब्रह्मा जी बोले कि हे बृहस्पति, तुमने सब प्राणियों का हित करने वाले इस अलौकिक व्रत को पूछा है, इसलिए तुम धन्य हो। यह भगवती शक्ति संपूर्ण लोकों का पालन करने वाली है। इस महादेवी के प्रभाव को कौन जान सकता है। ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडा विच्चे नमः। इस प्रकार से नवरात्रि की इस कथा को सुनने से हर मनोकामना पूरी हो जाती है। जय माता दी।